देखिए फ्रेंड इन दो कलर से बनाएंगे हम तो पहले बॉर्डर के लिए हम इस वाले के पंदराफंदे डालेंगे फ्लैक के तो, तीन, चार, पांच, चे, साथ, आट, नौ, दस, ज्यारा, बारा, तेरा, चौदा, और इस पंदराफंदे हमने ब्लैक के डाल लिए अब इस वाली ओन से हम तोटल हम साथ पंदे डालेंगे और इस वाली ओन से इस तरह से पंदरा होगे 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, इस आट पंदे में डाल लेते हूं फिर दिखाते हूं अब देखे फ्रेंट 15 फंदे हमने इस कलर के और 50 फंदे हमने यह तोटल 65 फंदे डाले हमने अब यह पूरी स्लाई हम उल्टी उल्टी बना देंगे बना देंगे पहले बाइट वाले बना देंगे फिर आगे ब्लैक वाले पूरी स्लाई उल्टी बनाएँगे वे बाइट मैं बना लेते हूं फिर बलैक दिखाते हूं.. अब देखिए फ्रेंड यहां बाइट तक बना लिया है अब हम भी ब्लेक वाले बनाएंगे 15 फंदे तो बाइट वाले इधर लेके आएंगे प्रॉस करेंगे इसको और अब इन 15 फंदों को भी उल्टा बना देंगे फिर सीधी स्लाइब के दिखाती हूं किस तरह से हम इसमें डिजाइन डालेंगे अब देखिए फ्रेंड यह जो हमारे 15 फंदे इनको हम बैसे ही उल्टा बना देंगे दो, एन, चार, पाँट, छे, साथ, आठ, नौ, दस, त्यारा, बारा, तेरा, चौदा, और यह पंदरा अब हम धागा पीछे करके फिर से वैसे ही क्रॉस करेंगे यहां से देखिए जैसे ही आपस में जूड जाएं यहां पर और छे फंदे हम यहां पर उल्टे बना देंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, और एक, छे, अब धागा पीछे करेंगे इस वाले फंदे को पहले बनाएंगे और इस वाले को बाद में पर देखिए तब इसके बाद आठ पंदे हम सीधे बनाएंगे दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ और एक आठ अब फिर से पहले यहां से पहला फंदा बनाएंगे फिर और फिर आठ फंदे बनाएंगे दो, फिर, चार, पाँच, छे, साथ, आज अब पहले ए वाला फंदा बनाएंगे फिर, अब धागा अगे करके इवाले सभी फंदों को हम उल्टा बनाएंगे इस तरह ऐसे एक स्लाई में हम सभी फंदों को बनाएंगे और एक स्लाई में हम दस फंदे छोड़के बनाएंगे इस वाली स्लाई में हमने इन सभी फंदों को लास तक बना देना है अगली स्लाई में हम दो, चार, छे, आर, दस ये दस फंदे छोड़ देंगे और यहीं से पीछे मोड़ जाएंगे तो ये पूरी में बना लेती हूं फिर यहां फिर आगे दिखाते हूं अब देखिए फ्रेंट ये मैंने पंदरा फंदे बना लिए अब हम धागा आगे करके यहां पर हमेशा हमने क्रोस करना है धागे को नहीं तो यहां पर जाली बन जाई फिर अब दस फंदे हम उल्टे बनाएंगे चार पांच और छे फंदे हम उल्टे बनाएंगे अब हम धागा पीछे करेंगे अब फिर से हम बैसे ही ये वाला फंदा पहले बनाएंगे फिर ये वाला फंदा बनाएंगे अब हम आठ फंदे सीधे बनाएंगे एक, दो, चीन, चार, पांच, छे, साथ, हाथ, नौ, दस, देखें, सोरी, हमने यहाँ पे आठ पंदे बनाने हैं, यहने दस बना, अब फिर से हम, दागा पीछे करके, यह वला पंदा, पहले बनाएंगे, फिर यह वला, अब फिर आठ पंदे, दूसरे डिजाएं के लिए, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, और यह आठ, अब फिर से हम, यह वला पंदा, हर एक सीधी स्लाई पे वैसे ही बनाएंगे, और उल्टी स् पे सभी उल्टे बनाएंगे, अब हम धागा आगे कर देंगे, और दस फंदे छोड़के, पहले के सभी फंदों को उल्टा बना देंगे, इस तरह से, दो, चार, छे, आठ, अब देखें, यह वला पंदा मैंसे उता देंगे, अब धागा आगे करेंगे, इस पहले फंदे को ऐसे उतारेंगे, और यहीं से पीछे मुर्ख के, आगे बाले हम नहीं बनाएंगे, जब अगली स्लाइ बनाएंगे, तो हम आगे बाले फंदों को बनाएंगे, तो इस तरह से एक बार फिर बनाएंगे, हम यहाँ पे तीन ध देखे फ्रेंट देखे एक दो तीन धारी और चौती धारे पर हम फंदे करेंगे इधर से उदर तीन धारियां बैसे बनाएंगे और यह हमने 15 फंदे बना लिए अब 6 बनाएंगे दो तीन चार पाट और चे फंदे बना लिए धागा पीछे करा इस वाले फंदे को पहले बनाया फिर इस वाले फंदे को बनाया अब देखे यह जो हमारे आठ फंदे हैं इनको देखे किस तरह से बनाएंगे चार फंदे हैं इनको पहले हम यहां से उतार देंगे और ये वाले बनाएंगे इस तरह से अब पहले हम ये वाले बनाएंगे एक दो तीन और ये चार तिप एक दो तीन और ये वाले बनाएंगे इस तरह से अब पहले ये वाले बनाएंगे अब फिर से इधर भी हम वैसे ही करेंगे पहले इन फंदों को इस वाल इस लाई पिले लेंगे चारों को और फिर अगले चार इस तरह से उतारके इस साइड ले आएंगे पिछले वाले फंदले तेले बनाएंगे तीन और एक चार अब एवला हम तेले बनाएंगे उल्टी स्लाईया सभी इसकी उल्टी ही बनेगी अब धागा आगे करके लास्ट तक सभी फंदों को बना देंगे देखें पहली धारी पे हमने सभी फंदों को बनाया था दूसरी धारी पे हमने यह 10 फंदे छोड़के बाकी सभी बनाया था अगली स्लाई पे तीसरी धारी पे हमने 15 फंदे छोड़के सिर्फ इनी फंदों को बनाया है इस तरह से आप बना देंगे अब इस चौती धारी पे हम जब हम यहाँ पे चेंज करेंगे चौती धारी पे आठमी स्लाई पे तो सभी फंदों को हम लास तक बना देंगे बस इसी तरह से आप इसको उपर तक बनाते जाएए जितना आपके अपने सिर पे लगा के देख लिजिए गुलाई इसकी कि इतनी बनानी है 15 इंच बैठ रहे हैं तो 15, 16, 17, 18 लास्ट है इसकी उतना हम इस तरह से उपर तक बनाते जाएए इसी डिजाइन को अब फिर से हम तीन धारी यां वैसे ही बनाएंगे और चौती धारी पे हम फिर से ऐसे फंदे चेंज करेंगे अब देखिए पूरे फंदे बना लिए हमने देखिए इसकी सेफ इस तरह से आईए इसकी सेफ यहां पे अब उल्टी स्लाई पूरी उल्टी बनाएंगे और फिर से तीन धारी यां बनाने के बाद इस तरह से हम फंदे चेंज करेंगे तो आप इउपर तक बना लिजे इसी तरह से फिर आगे दिखाते हूं मैं आपको इसको सिलना भी और इसको आगे बनाना भी इन 15 फंदों को थो हमने ब्लैक कलर से उल्टा उल्टा ही बनाना है दोनों साइड से और डिजाइन बैसे ही बनेगा बाकी तो भी बना लिजे आप फिर आगे दिखाऊंगे अब देखिए फ्रेंड इसकी लेंथ मैंने कम्प्लीट कर लिए यह देखिए यह टोटल 18 इंच मैंने इसकी लेंथ रखिए देखिए यहां से लेके यहां तक देखिए 18 इंच इसकी लेंथ है और अब हम इसको बंद करेंगे तो देखिए एक साइड हमारे इतना कम्मा है और एक साइड इस तरह से अब देखिए इस तरह से हम ब्लैक वाले पहले बंद करेंगे इसके बाद फिर हम बैट वाले बंद करेंगे अब देखिए आगे बैट वालों को भी हम इसी तरह से बंद करेंगे सभी को एक बनाया पीछे वाला इसके उपर से उतार दिया एक बनाया पीछे वाला इसके उपर से उतार दिया यहाँ पे फ्रेंड हम जब हम फंदे इदर से उतर करेंगे उसके बाद उल्टी स्लाई पूरी उल्टी बनाएंगे और सीधी पे इसको बंद करेंगे तब ही हमारा यहां पर यह एक साथ ऐसे ब्रावर आएगा तो मैं इसा भी पंदे बंद कर लेते हूं फिर आपको सिल के बताते हूं इसको किस तरह से सिलेंगे हम इस इसी तरह से हमने लाज तक बंद कर देना है देखिए एक स्लाई हमने पूरी आगे तक बनाई फिर हमने यहां पर दस पंदे तक बनाई फिर उसके बाद हमने यहां पंदरा पंदे तक बनाई फिर अगली पूरी बनाई फिर दो धरियां हमारी यह से हम पूरी पूरी बनी है जब हम डिजाइन स्टार्ट करेंगे और लास्ट में डिजाइन खत्म होएगा तब तो यह मैं बना लेती हूँ फिर दिखाती हूँ अब देखिए फ्रेंड सीलेंगे हम इसको जो हमारी उपर वाली साइड है कमबाली यहां से सीलना स्टार्ट करेंगे सबसे पहले इस तरह से एक एक लूप में से इस तरह से लास्ट तक हमें दो बार इसको इस तरह से लिकठा सील देंगे यह उपर वाला पार्ट है तो यह मैं दो बार इस तरह से सील लेती हूँ लास्ट तक इसके बाद फिर साइड वाला सिल के पताती हूँ तक यह बाद में खुले ना हम इसको टाइट से सिल देंगे अब एक बार फिर हम उल्टी साइड से इसी साइड को मूड़ेंगे इस तरह से और फिर आगे दिखाती हूँ मैं अब देखे फ्रैंड इसको हम यहां से टाइट सा किंचेंगे और यह जो हमारा यहां से इसको जॉइंट करेंगे दोनों साइड से इस तरह से अब सीधी साइड से हम इसको सी लेंगे और इस तरह से यहां पर यहां पर नाएंगे हम और इसको टाइट सा करतेंगे यहां से उपर हम ऐसे ही छोड़ेंगे अब हम यहां से सीधी साइड को सीलेंगे तरह से नीचे को तरह से रखेंगे उपर से नीचे को सील देंगे देखे किस तरह से यह हमारा उल्टा फंदा है इसको सीलेंगे फिर इदर वाला उल्टा फिर एक लुप मैं से नीचे तक इस तरह से सीलते जाएंगी और नीचे फिर एम बलेक वाला बलेक अलर से सीलेंगे इसकी शिलाई फरेंट दिखती नहीं है को हमने यहां से इसकी स्लाई का रख्य आपिए जो सिलाई हम कर रहे हैं तो दीखेगी नि तो मैं इस तरह से नीचे तक सील लेते हूं सारा फिर जो ब्लैक वाला हमारा एक चोड़ी वाली पट्टी है इसको हम डवल करके सीलेंगे यहां पर दीखेगी नि यहां से हमने एक एक लुक निकालते जाना है और इसको सिलते जाना है नेचे तक यह देखेए उपर देखने रहे है यह अब देखिए फ्रेंड यहां तक सिल लिया मैंने यह पूरा अब यह वाला पार्ट हमने खुला छोड़ दिया जो हमारा ब्लैक वाला है अब इसको हम इस तरह से फोल्ड करेंगे पैपे और यह जो ब्लैक वाला है एक एक लूप यहां से इस तरह से सिलते जाएंगे देखिए एक इसके एक यहां से और एक यहां से एक ब्लैक इसकी एक इसकी इस तरह से हमें पूरी गुलाई में सिल देंगे इसको देखिए यह वाली और यह वाली इसकी ध्यान से देखिए कर और यह मैं सिल के फिर लास्ट तक आपको फिर आगे दिखाती हूँ किस तरह से हम इसको फिर जॉइंट करेंगे अगले वाले को मैं सिल लेती हूँ पहले पूरा इतना आएगा फिर अब देखिए यहां तक सिल दिया मैंने यह दिखिए फोल्ड करके यहां तक अब हम इस साइड को धागा लाके जैसे ही हमने यह उपर वाला पाट सिला था उल्टा उल्टा करके और एक इस साइड से इसी तरह से हमें राउं में सिल देंगे निचे तक तक जैसे उपर वाले को और ऐसे ही शिल देऊ निचे तक उल्टी साइड भी शिल देंगे शिल देंगे यहां से पिर यहां से अभी नीचे वाली साइड भी सिलेंगे एक फंदा इधर से एक इधर से लेते हुए अच्छे से इसको जॉइंट कर देंगे ताकि यह खुल लेना दोनों साइड से थोड़ा खुला खुला सिलना है नहीं थोड़ा टाइटनिंग करना है इसको अब यहां अंदर की साइड जॉइंट करतेंगे यहां पर और धागा काट देंगे हम हमारी कैप अब सील चुकी है यहां दो तिन डॉट लगा देंगे अच्छे से नारी जब को बाद में भी कुल लेना है अभी लास्ट बला देखिए जब हमने इस तरह से दो वर और यह राइट साकरा और यहां से काट दिया देखिए बहुत ही सुन्दर कैप बनके हमारी प्यार हो गई है इस तरह से देखिए यह इसका प्रेंड एक वाद जरू ट्राइ किजीगा इस वाली कैप को बहुत ही इजी है बनाना भी और बहुत ही जल्दी भी बन जाती है प्रेंड आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना शेयर करना और सब्सक्राइब करना मेरी चैनल को थेंक यू झाल झाल